हेलो गाइस, आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं कि जो हमारा OnePlus Nord CE 3 Lite 5G phone है, तो OnePlus Nord CE 3 Lite 5G phone की सेटिंग्स पे जाकर आप कैसे अपने OnePlus phone में double tap to screen options को कैसे ऑन कर सकते हैं और double tap to screen options को कैसे ऑन कर पाएंगे OnePlus phone की सेटिंग्स पे जाकर। तो आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि double tap to screen on options को कैसे ऑन कर सकते हैं और कैसे ऑन कर पाएंगे OnePlus phone में, तो बताने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ में ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो आइकन शो हो रहे हैं जिसमें आपको स्वाइप करना है, स्वाइप करते ही ऑल आइकन ओपन हो जाएंगे। इस पर जाकर double tap to screen on options को ऑन कर सकते हैं और ऑन कर पाएंगे, जिसका आप यूज़ भी कर सकते हैं। देख सकते हैं कि सेटिंग शो हो रही है, जहाँ से आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है और क्लिक करते ही फ़ोन की सेटिंग्स से ओपन हो जाएगी, जहाँ से double tap to screen on options को ऑन कर सकते हैं और ऑन कर पाएंगे। सिंपली देख सकते हैं कि आपको स्लाइड करना है, स्लाइड करते ही home screen and lock screen पे चले जाना है। तो home screen and lock screen पे आ जाएंगे, जिसका आप यूज़ करके डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन कर सकते हैं और ऑन भी कर पाएंगे, जिसका आप यूज़ भी कर सकते हैं और कर सकते हैं। इस तरह से देखते हैं double tap to lock option आ रहा है, इसको ऑन करते ही स्क्रीन को लॉक कर सकते हैं आप, और चाहें तो double tap to wake option का यूज़ करके स्क्रीन को ऑन भी कर सकते हैं। इस तरीके से ऑफ कर देंगे तो स्क्रीन लॉक हो जाएगी डबल टैप करके। तो इस तरह से double tap to lock option का यूज़ भी कर सकते हैं और डबल टैप करके स्क्रीन को लॉक भी कर सकते हैं और कर पाएंगे, और डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन भी कर सकते हैं। तो इस तरह double tap to screen on options को ऑन ऑफ कर सकते हैं और उसका यूज़ भी कर सकते हैं। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you. Next video के लिए इंतज़ार करें।